Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. So अब हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं रे डायग्राम, लेंसेज के रे डायग्राम के रूल्स पहले समझेंगे। तीन रूल्स हैं हमारे पास, सिंपल रूल्स है, पहले उनको समझ लेंगे और काफ़ी मिलते जुलते हैं मिरर वाले से, एंड इसके बाद हम अपने रे डायग्राम्स पे आएंगे। बट अब इन रूल्स को स्टार्ट करने से पहले भी कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहती हूँ। देखो यहाँ पे मैं आपको मिरर के कंपैरिजन में बताऊंगी। अगर आपको याद होगा जब हमने मिरर किया था तो हमने डिस्कस किया था कि ये मिरर हमारा जिस स्फेयर का पार्ट है उसका जो सेंटर है, दिस पॉइंट इज सी, ये हमारा होता है, इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं, ये होता है हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड इन दोनों के मिड में जो पार्ट आता है वो है हमारा प्रिंसिपल फोकस, ठीक है। और यहाँ पे मिरर का जो मिड पॉइंट है ये हमारा होता है पोल, ठीक है। ये तीन चीजें करती। लेकिन जब हम लेंस की बात करते हैं तो इसमें पहली चीज तो इस लेंस का ये जो मिड पॉइंट है इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल, तो ये हो गया ओ, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे इधर भी पॉइंट्स है, इधर भी पॉइंट्स है, इसका रीजन अभी बता दूंगी मैं आगे। बट यहाँ पे दो फोकस है आपके पास और कर्वेचर नहीं होता, उसको हम ट्वाइस ऑफ फोकस लिखते हैं। जैसे पहली बात तो जो लेफ्ट साइड पे है वो हमारा हो गया एफ वन और सी की जगह यहाँ पे आता है टू एफ वन, एंड इधर बात करें तो ये हो गया हमारा एफ टू और यहाँ पे टू एफ टू। क्लियर, ये चीज बेसिक समझ में आ गई। अब आगे देखो, मिरर में हमने देखा था अगर कोई भी इस तरह से रे ऑफ लाइट आ रही है, ठीक है, यहाँ पे अच्छा एरो कैसे लगाते थे हम, इस तरीके से हमारी लाइट आई है, तो यहाँ पे रिफ्लेक्शन होता था, मतलब रिफ्लेक्ट बैक होती थी। तो किस तरीके से जाती थी लाइन, यहाँ जैसे ये फोकस से पास करके इस तरफ चली गई, और एरो कैसे लगाते थे हम, इस तरह से, ठीक है। जब हम बात करते हैं Refraction की तो इसमें क्या होता है, पहली चीज जो कंफ्यूजन रहेगी कि मैम ये लाइन यहाँ तक जाएगी, ये जाए या बिल्कुल एंड तक जाएगी, ये जाएगी बिल्कुल ये जो सेंटर लाइन है ना यहाँ तक, इस पॉइंट से जाएगी, फिर इसके आगे वो रिफ्रैक्ट होगी। सो यहाँ पे देखो ये आई इस तरीके से लाइन। अब इस केस में यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि ये यूं आएगी, नहीं, क्यों ऐसा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे रिफ्लेक्ट बैक नहीं हो रही, रिफ्रैक्ट हो रही है, ये लेंस है, पास थ्रू कर जाएगी वो लेंस के। तो जैसे अगर पैरेलल लाइन हमारी फोकस से पास होनी है तो वो इस तरीके से ऐसे आगे पास हो जाएगी, ठीक है। ये बेसिक चीजें समझ में आ गई। चलो अब आ जाते हैं, अभी जो वैसे मैंने लास्ट पॉइंट बताया आपको वो बेसिकली हमारा रूल वन ही है जो कि हम मिरर में भी पढ़ के आए थे, तो एक बार इसको पढ़ लेते हैं यहाँ पे। So a ray of light parallel to principal axis of a convex lens always pass through the focus on the other side of the lens. पहले यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, ये हो गया हमारा F1, टू एफ वन, ये हो गया जी एफ टू और ये आ गया टू एफ टू। ठीक है, समझ में आ गया। सो, अगर एक रे ऑफ लाइट है हमारी जो कि पैरेलल है, इस तरीके से हमारी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है ये, अब ये पास थ्रू करेगी फोकस से, मतलब यहाँ से ये इस तरीके से पास थ्रू करेगी। थोड़ी सी टेढ़ी होगी, इसको एडजस्ट कर देते हैं। सो, इसको थोड़ा सा यहाँ पे आएगा ऐसे और ये जाएगी हमारे फोकस से पास होके। ओके, क्लियर है ये चीज। एरोज लगाने अगेन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से यूं आई है एंड यहाँ पे आगे इस तरीके से चली गई। समझ में आ गया। सो, ये हो गया हमारा कन्वेक्स में। अब बात करते हैं कनकेव की। So a ray of light parallel to the principal axis appears to diverge from the principal focus located on the same side of the lens. अब देखो यही चीज अगर हम कनकेव में बात करें, पहले तो ये लिख लेते हैं, ये हो जाएगा हमारा एफ वन, ये हो गया टू एफ वन और इधर जो पॉइंट है ये हो गया एफ टू और आगे टू एफ टू हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेती हूँ। सो, इसको जूम कर लिया हमने इस तरीके से, अरे ज़्यादा ही जूम हो गया, चलो ठीक है, यहाँ पे समझ में आ जाएगा। सो, एक रे ऑफ लाइट है जो कि आ रही है इस तरीके से, सेंट यहाँ तक जाएगी उसके मिड तक। अब यहाँ पे ये हमारा कौन सा है, कनकेव है, लाइट को डाइवर्ज करेगा, ऐसे फोकस पे नहीं भेजेगा, इस तरफ को भेजेगा, लेकिन भेजेगा इस तरीके से कि जो सेम साइड पे फोकस है ना वहां से पास होता हुआ जाए। सो, मैं यहाँ पे करके दिखा देती हूँ। चलो इसको पूरा डॉटेड लाइन से बनाते हैं पहले। सो, ये इस तरीके से यहाँ पे पास होगा एंड इसको सेलेक्ट करके आगे स्ट्रेच कर देते हैं, जाएगा तो इधर की तरफ ना इस तरीके से, लेकिन वहां पे प्रिंसिपल जो हमारा, हमारा फोकस है उससे पास होता हुआ जा रहा है। अब देखो आप सॉलिड लाइन से कौन सा दिखाओगे, यहाँ से ये वाला पार्ट जो है वो आप सॉलिड लाइन से रिप्रेजेंट करोगे। मैं थोड़ा सा इसको और उधर कर देती हूँ, सेलेक्ट करके यहाँ पे रख दिया हमने। ठीक है, सो थोड़ा सा जूम आउट करके देन आपको क्लियर हो जाएगा। अभी यहाँ पे एरोज लगाते हैं और समझ में आ जाएगा। ये आई हमारी इंसिडेंट रे, ठीक है, यहाँ से जाके ये डाइवर्ट होता है क्योंकि कनकेव है तो ये इस तरफ को चली गई, लेकिन एक्चुअल में अगर हम पीछे से देखें तो ये फोकस से पास होते हुए जा रही है। ठीक है, ये हमारा पहला रूल है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग सकता है बट आगे आगे जब रे डायग्राम्स बनाओगे तो ये सिंपल हो जाएगा। नेक्स्ट रूल देख लेते हैं, rule number two, a ray of light passing through the principal focus will emerge parallel to principal axis after refraction. अब वो कह रहे हैं जैसे कि हमने मिरर वाले रूल सेम है, अगर लाइट जो है वो फोकस से पास होती हुई आ रही है, सो इस केस में अगर हम देखेंगे, सो अगर लाइट हमारी, अरे लाइन तो ली नहीं यार, लाइट हमारी इस तरीके से फोकस से पास होती हुई जा रही है तो वो क्या होगा, फोकस से पास होती है तो आगे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, मतलब रिफ्रैक्ट इस तरीके से होगी। अगेन एरोज लगा देंगे, यहाँ से लाइन आई एंड यहाँ पे वो पैरेलल होके रिफ्रैक्ट होगी। एंड यही चीज अगर हम कनकेव में देखें, अब यहाँ पे देखो क्या होगा, लाइन कैसे आएगी, फोकस से आनी है, मतलब यहाँ पे ये जो पीछे वाला फोकस, क्योंकि लाइन इंसिडेंट रे यहाँ से आएगी बट वो एक्चुअल में है कैसी, इधर से होती हुई आनी है, मतलब इस तरीके से कुछ आएगी। वैसे डॉटेड लाइन से बनाती हूँ मैं। सो, देखो यहाँ से हमारे फोकस से पास होती हुई आ रही है, हम दिखाएंगे सॉलिड लाइन से क्या पार्ट कि यहाँ से हमारी जी इंसिडेंट रे आई इधर तक, ठीक है। हमने ये चीज सॉलिड से दिखानी है कि यूं इंसिडेंट रे आई, हमें तो ऐसे दिखा रहे कि ऐसे हवा में आई है, लेकिन वो पीछे आ कैसे रही है, फोकस से पास होती हुई आ रही है। सो, अगर वो फोकस से पास होती आ रही है तो अब क्या होगी, पैरेलल जाएगी, पैरेलल किधर जाएगी, उसी साइड जाएगी। सो, इस तरीके से यहाँ पे वो पैरेलल चली जाएगी और एरो लगाएंगे तो एरो जाएगा इस तरह, ठीक है। इस चीज समझ में आ गई, आगे बढ़े। Third and the last point, very simple, a ray of light passing through the optical centre will emerge without any deviation. Similarly a ray of light passing through the optical centre of lens will emerge without any deviation. तो यहाँ पे कनकेव और कन्वेक्स दोनों में ही सेम है, मतलब कि अगर आपकी कोई लाइन है, रे ऑफ लाइट है जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है तो वो इसी तरीके से आगे निकल जाएगी। जैसे ये रे ऑफ लाइट आई इस तरीके से, सो यहाँ पे टच करके अगेन ओ से क्रॉस हो रही है तो वो ऐसी की ऐसी ही आगे निकल जाएगी। सेम यही चीज़ कनकेव में भी सेम यही होगा, यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर से आएगी और इसी तरीके से वो निकल जाएगी। सो एरोज लगा देते हैं, यूं लाइट आई हमारी एंड ऐसे ही वो आगे निकल गई। सो इस केस में दोनों का ही सेम है, ठीक है। सो ये हमारे तीन रूल्स थे अबाउट रे ऑफ डायग्राम्स। इन्हीं तीन रूल्स की हेल्प से हम अपने सारे रे डायग्राम्स देख लेंगे। सो फटाफट से without wasting any time next video में हम ray diagrams डिस्कस करते हैं एंड आई रियली होप कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। So I will see you in the next video. Till then take care and bye bye.